Good morning to all of you. आज हमारा टॉपिक है the basic body plan of the flowering plants. Flowering plant से मतलब है एंजियोस्पर्म प्लांट। तो यहाँ पर हम एंजियोस्पर्म प्लांट की जो बेसिक बॉडी स्ट्रक्चर है उसके बारे में देखेंगे। Angiosperm plants most developed plant on the earth. जो एंजियोस्पर्म प्लांट होते हैं पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा डेवलप्ड प्लांट है, क्योंकि इवोल्यूशन के थ्रू ये डेवलप हुए हैं। और इसके साथ जैसे हम अ, सबसे पहले जो सबसे प्रिमिटिव प्लांट हैं वो एल्गी थे। एल्गी के बाद उनमें धीरे-धीरे इवोल्यूशन हुआ और ब्रायोफाइट्स बने। फिर ब्रायोफाइट्स के बाद टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स के बाद जिम्नोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म के बाद एंजियोस्पर्म का डेवलपमेंट हुआ। तो इस तरह से धीरे-धीरे इवोल्यूशन के थ्रू इनका डेवलपमेंट हुआ। तो इसलिए पृथ्वी के ऊपर जो आज हमें सबसे ज़्यादा डोमिनेंट वेजिटेशन दिखाई देती है वो हमें एंजियोस्पर्म प्लांट की दिखाई देती है। फ्लावर्स आर फाउंड. तो जब हम एंजियोस्पर्म प्लांट के एक जनरल कैरेक्टर्स की हम बात करेंगे तो इसमें सबसे नॉर्मल सा फीचर हमें ये दिखाई देता है कि जितने प्लांट्स हैं सब में हमें फ्लावर्स दिखाई देते हैं। Seeds are covered with the fruit wall. और जो इसके सीड होते हैं एंड वो क्या होता है, चारों ओर से फ्रूट वॉल से कवर्ड रहता है। मतलब फ्रूट के अंदर हमें बीज दिखाई देता है, हम कोई भी फ्रूट लेके देख सकते हैं, उसके अंदर सीड होता है और चारों ओर से वो फ्रूट वॉल से कवर्ड होता है। These plants have a lot of variation. और इसके अलावा जब हम एंजियोस्पर्म की बात करते हैं तो इसमें इतनी वेरिएशन पाई जाती है कि बहुत ज़्यादा, जैसे डाइकॉट और मोनोकॉट अलग-अलग हो गए, अब उनमें भी कितनी सारी अलग-अलग स्पीसीज पाई जा रही है जो अलग-अलग कैरेक्टर्स रखती है। तो इस तरह से एंजियोस्पर्म प्लांट पृथ्वी पर पाए जाने वाले सबसे डेवलप्ड प्लांट हैं। फ्लावर्स इनमें पाए जाते हैं और सीड फ्रूट वॉल से कवर्ड रहते हैं और ये जो प्लांट होते हैं इनमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन पाई जाती है। On the basis of cotyledons या बीजपत्र, कॉटिलिडन्स को हम हिंदी में बीजपत्र कहते हैं। Angiosperm plants are categorized into following two categories. जब हम कॉटिलिडन्स या बीजपत्र के आधार पर एंजियोस्पर्म को डिवाइड करेंगे या कैटेगराइज करेंगे तो ये दो कैटेगरी में डिवाइड हम इसे कर देंगे। एक है मोनोकॉटिलिडन्स जो एक बीजपत्री और दूसरा है डाइकॉटिलिडन्स द्विबीजपत्री। मोनोकॉटिलिडन्स एंड डाइकॉटिलिडन्स, अगर एक बीजपत्र उपस्थित है तो मोनोकॉटिलिडन्स कहेंगे। मोनोकॉटिलिडन्स में आ जाते हैं जैसे गेहूं, जौ, इस तरह से पाम हो गए, तो खजूर हो गया, तो ये मोनोकॉटिलिडन्स का एग्जाम्पल है। डाइकॉटिलिडन्स जिनमें दो बीजपत्र पाए जाते हैं, जैसे कि कोई भी बड़ा प्लांट जैसे नीम हो गया, आम हो गया, ये डाइकॉटिलिडन्स के एग्जाम्पल हैं।
अब यहाँ पर देखते हैं monocotyledons plant such as grasses, lily, ये यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, तो इस तरह के ये प्लांट इसमें आएंगे। ये ग्रासेस है और ये लिली की पिक दी हुई है। डाइकोटिलेडन प्लांट जैसे कि मैंगो ट्री, पी, सनफ्लावर, तो यहाँ पे इनकी फोटोग्राफ्स भी दिए हुए हैं एग्जाम्पल्स के। Angiosperm plant is divided into two main system. अब हम यह देखते हैं कि बेसिक बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो जो प्लांट है, प्लांट की जो पूरी बॉडी होती है उसे दो भागों में डिवाइड किया है। एक तो जमीन के अंदर वाला पार्ट जिसमें कि रूट सिस्टम आता है, और जमीन के ऊपर वाला एरियल रीजन में पाए जाने वाला पार्ट शूट सिस्टम कहलाता है। तो एक हो गया इसमें रूट सिस्टम और दूसरा शूट सिस्टम। अब रूट सिस्टम जमीन के अंदर की तरफ मिलेगा और यह भी दो टाइप की होती है, tap root and fibrous root. और शूट सिस्टम यह, अ, एरियल पार्ट होता है प्लांट का, और इसमें stem, leaf, flower, fruit, seed ये सब इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं रूट सिस्टम। रूट सिस्टम क्या होता है, तो सबसे फ-, पहला पॉइंट है यहाँ पे underground part of the plant. Plant का जो अंडरग्राउंड पार्ट होता है, जमीन के अंदर या भूमिगत पार्ट रूट कहलाएगा। नेगेटिव फोटोट्रॉफिक होती है। फोटोट्रॉफिक एक मूवमेंट होती है, ट्रॉपिक मूवमेंट्स पाई जाती है, जो बाहर से कोई सिग्नल मिलता है उसके डायरेक्शन में ये मूवमेंट होती है। तो नेगेटिव का मतलब हो गया कि जैसे फोटोट्रॉपिक सनलाइट की डायरेक्शन में अपोजिट ग्रोथ करती है, मतलब रूट होती है जो सनलाइट की तरफ ग्रोथ ना करके उसके अपोजिट डायरेक्शन में जाती है, जमीन के अंदर ग्रोथ करती है, तो इसलिए इसे नेगेटिव फोटोट्रॉपिक कहा जाता है। तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि अपोजिट इन सनलाइट डायरेक्शन, तो सनलाइट की डायरेक्शन के अपोजिट ये ग्रोथ कर रही है, तो इसे नेगेटिव फोटोट्रॉपिक कहेंगे या ऋणात्मक प्रकाश अनुवर्ती कहते हैं। फिर है पॉजिटिव जियोट्रॉपिक। अब पॉजिटिव जियोट्रॉपिक से मतलब हो गया कि उस सिग्नल की तरफ, अ, मूव करना, तो, अ, जो, अ, ग्रेविटी होती है उसके डायरेक्शन में ग्रोथ करती है, जब भी तो ये पृथ्वी के अंदर की तरफ, सॉइल के अंदर की तरफ ग्रोथ कर रही है, तो इसे पॉजिटिव जियोट्रॉपिक कहेंगे, धनात्मक गुरुत्वाकर्षण। इसके अलावा जो रूट सिस्टम होता है किसी भी प्लांट का, जो सीड के अंदर एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो आगे जब उसमें वि-, अ, जर्mi-, सीड जर्मिनेट स्टार्ट होना स्टार्ट होता है तो उस टाइम पे एम्ब्रियो में विभाजन होता है और वो प्लूमुल और रेडिकल बनाता है। तो रेडिकल से या मूलांकुर भी कहते हैं इसे हिंदी में, इससे यह डेवलप होता है। अब यहाँ पर देखते हैं जो एंजियोस्पर्म प्लांट है उनमें दो टाइप का रूट सिस्टम पाया जाता है। पहला है टैप रूट सिस्टम, जिसे हिंदी में मूसला मूल तंत्र कहते हैं। तो यहाँ पे जो ये इमेज दी हुई है एक डाइकोटिलेडन प्लांट की दी हुई है, जिसका टैप रूट सिस्टम इस तरह से पूरा फैला हुआ है। तो अब यहाँ देखते हैं टैप रूट सिस्टम के बारे में। Develop from radicle in form of primary root and many branches develop from it. जो, अ, एम्ब्रियो से रेडिकल डेवलप होगा उस रेडिकल से प्राइमरी रूट डेवलप होती है। सबसे पहले प्राइमरी रूट का डेवलपमेंट होता है, फिर उस प्राइमरी रूट में आगे जा कर के और ब्रांचेज निकलती हैं, फिर उससे सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शियरी, इस तरह से रूट्स और निकलती चली जाती है। और जो टैप रूट सिस्टम होता है बहुत ही बड़े साइज का और मजबूत सिस्टम बनता है। और इस तरह जो ये पूरा सिस्टम बना है, complete system is known as tap root system. तो इस तरह से पूरा टैप रूट सिस्टम कहलाएगा। नेक्स्ट है फाइब्रस रूट सिस्टम, रेशेदार मूल तंत्र। अब यहाँ पे ये मोनोकॉट, अ, प्लांट दिया हुआ है। मोनोकॉट प्लांट की रूट दी हुई है। इन मोनोकॉट प्लांट्स में यह पाया जाता है, जैसे कि ग्रासेस हो गई और लिली प्लांट्स हो गए, पाम, डेट पाम, इन सब में यह पाया जाएगा। Develop from radicle and this root is degraded after short time period. तो इसमें क्या होता है, ये भी रेडिकल से डेवलप होती है, मूलांकुर से, लेकिन क्या होता है जो प्राइमरी रूट होती है कुछ टाइम बाद डिग्रेड हो जाती है, अल्पजीवी होती है, जिसके कारण जो, अ, क्या होगा अब fibrous root develop from shoot और स्टेम। जो फाइब्रस रूट होती है जो इसके स्टेम या, अ, जो शूट होता है उसी से डेवलप होने लग जाती है। जो प्राइमरी रूट है वो डिग्रेड हो जाएगी थोड़े टाइम बाद और फाइब्रस रूट का डेवलपमेंट होता है। तो इस तरह से दो तरह की रूट होती है, टैप रूट सिस्टम और fibrous root system. Tap root system तो मिलता है डाइकॉट्स में और फाइब्रस रूट सिस्टम पाया जाता है मोनोकॉट्स में। फंक्शन ऑफ रूट, तो यहाँ पर हम फंक्शन देखते हैं रूट का क्या हो सकता है। सबसे पहला, जमीन में जो पानी उपस्थित है उसको एब्जॉर्ब करना और प्लांट तक पहुंचाना, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। दूसरा है एब्जॉर्प्शन ऑफ मिनरल। तीसरा है fixation of plant in soil. तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि function of root, absorption of water, absorption of minerals, fixation of plant in soil.
अब नेक्स्ट यहाँ देखते हैं शूट सिस्टम या प्रौढ़तंत्र। इसमें हम देखेंगे कि एरियल पार्ट ऑफ प्लांट, पहले ही बताया मैंने कि जो एरियल पार्ट होता है प्लांट का वो, अ, शूट सिस्टम कहलाता है, प्लूमुल या प्रांकुर से डेवलप होता है। और एक, अ, डेवलप प्लांट पर लीफ, फ्रूट और उसके अपेंडेजेस विकसित होते हैं। जो भी प्लांट के ऊपर एरियल पार्ट में जो भी चीज़ें डेवलप होंगी, लीफ हो सकती है उसमें, और stem, branches, flower, fruit, seed, इसके अलावा जैसे अपेंडेजेस होते हैं जैसे गुलाब के कांटे हैं, और इस तरह की जो भी स्ट्रक्चर डेवलप होती है वो सब उसके शूट सिस्टम में आती है। रिप्रोडक्टिव फेज में फ्रूट फ्लावर डेवलप होते हैं। शूट सिस्टम के फॉलोइंग पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला हम देखते हैं एरियल पार्ट ऑफ प्लांट, तना। सबसे पहला पार्ट हम देखेंगे तना, जो कि एरियल पार्ट होता है। इसके ऊपर विभिन्न उपांग लगे होते हैं और पत्तियाँ विशिष्ट क्रम में अरेंज होती हैं। तो पत्तियों का जो अरेंजमेंट होता है उसको हम फाइलोटैक्सी भी कहते हैं। पत्तियाँ विशिष्ट क्रम में व्यवस्थित है, फाइलोटैक्सी कहलाएगी। इमरजेंसीज या उद्भूतांग, ये क्या होता है? एपिडर्मिस एंड कॉर्टेक्स से डेवलप होता है। उद्भूतांग होता है जैसे गुलाब के कांटे हो गए, या फिर इसके अलावा कोई भी ऐसी स्ट्रक्चर रो, जो रोम पाए जाते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है स्टेम के ऊपर, तो ये क्या होता है? एपिडर्मिस या कॉर्टेक्स से डेवलप होती हैं। एग्जाम्पल इसका गुलाब के तने पर कांटे। फिर ये देखते हैं कि जो तना होता है वो इरेक्ट होता है। इसके अलावा तना अलग-अलग प्लांट स्पीसीज पर डिपेंड करता है, जैसे वुडी भी हो सकता है, काष्ठीय या हर्बेशियस भी हो सकता है। फिर देखते हैं स्टेम। स्टेम इसमें ब्रांच्ड, शाखित या अनब्रांच्ड, अशाखित होती है, शाखित या अशाखित हो सकता है। Differentiated between node and internode. अब जैसे हम इसका सबसे अच्छा एग्जांपल देखते हैं कि गन्ना है, गन्ने का तना कैसा होता है, नोड और इंटरनोड में डिफरेंशिएटेड रहता है, इजीली दिखाई देता है। इसी तरह से जितने भी प्लांट होते हैं उनमें नोड और इंटरनोड पाई जाती है, जैसे इसमें दिखाई दे रहा है। नोड तो वो रीजन हो जाएगा जहाँ से पत्ती का ओरिजिन होता है, और इंटरनोड दो नोड के बीच का रीजन इंटरनोड कहलाता है। तो इंटरनोड लीफ एंड इमरजेंसीज इस पर पाए जाएँगे। फिर देखते हैं फंक्शन ऑफ स्टेम। सबसे पहला फंक्शन तो यह है कि पूरे प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना, जिससे कि वो सीधा खड़ा रहता है। दूसरा है transfer the water and mineral to the different part of plant absorbed by the root. अब दूसरा काम इसका ये होता है, जो तने, जो रूट ने, जो प्लांट, जो रूट है उसने वाटर और मिनरल एब्जॉर्ब तो कर लिए, लेकिन अब प्लांट के डिफरेंट पार्ट जैसे पत्तियों तक पहुंचाना, ये सारा काम <clears throat> तने का होता है, क्योंकि उसमें जाइलम और फ्लोएम टिश्यू है, उसकी सहायता से यह एक जगह से दूसरी जगह conduction of food, food, water and mineral, ये इसका काम होता है। तो, अ, फूड का सिंथेसिस तो पत्तियों ने कर दिया, वो तो ऊपर से नीचे की तरफ आएगा फ्लोएम के थ्रू, जाइलम के थ्रू मिनरल्स और वाटर का कंडक्शन होता है। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं लीफ। लीफ क्या होती है? चपटी फैली हुई संरचना तने की इंटरनोड से निकलती है। चपटी फैली हुई संरचना होती है ये, और तने के इंटरनोड द्वारा निकलती है। फैली हुई इसलिए रहती है सनलाइट की डायरेक्शन में, इसके ऊपर सनलाइट आकर के गिरेगी तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। Assimilatory organ of plant, assimilatory का मतलब होता है हिंदी में स्वांगीकारी, मतलब कि फोटोसिंथेसिस करती है, खुद अपना फूड सिंथेसाइज करती है, तो इसलिए इसे एसिमिलेटरी ऑर्गन कहते हैं। फोटोसिंथेसिस का कैसे होगा? Carbon dioxide plus water plus sunlight, इसकी प्रेजेंस में होता है और यह ग्लूकोज का सिंथेसिस करेगी। Phyllotaxy, arrangement of leaves on stem, पत्तियों के तने के ऊपर जो अरेंजमेंट पाया जाता है, किस सीक्वेंस में वो अरेंज है, वो उसकी फाइलोटैक्सी कहलाती है। In dicotyledon plant reticulate venation पाया जाता है। जो डाइकोटिलिडन प्लांट्स होते हैं उनमें यह रेटिकुलेट वेनेशन इसमें देखने को मिलेगा। तो यह रेटिकुलेट वेनेशन का, अ, डायग्राम दिया हुआ है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं जालिकावत शिराविन्यास। दूसरा है समांतर शिराविन्यास, जो कि मोनोकोटिलिडन से पाया जाता है। तो ये पैरेलल वेनेशन का एग्जाम्पल है, जिसमें वेन्स सिर्फ इस तरह से जा रही है और इसमें इस तरह से भी जा रही है और इस तरह से भी जा रही है। तो इस तरह से इसमें यह देखा जाता है। फंक्शन ऑफ लीफ, अब इसके फंक्शंस की बात करते हैं तो एक तो synthesis of food for plant and second photosynthesis. तो ये इसके फंक्शन होते हैं, फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड का सिंथेसिस करना। तीसरा है फ्लावर। फ्लावर क्या होता है? ये दोनों तो वेजिटेटिव स्ट्रक्चर हो गई, लीफ और स्टेम। जब रिप्रोडक्शन का टाइम आएगा तो उस टाइम पर फ्लावर्स का डेवलपमेंट होता है। Reproductive organ of plant, plant का ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। मॉडिफाइड शूट से ये डेवलप होता है। फ्लावर्स के लिए हम सिंपल सी डेफिनेशन ये देते हैं, मॉडिफाइड शूट से ये डेवलप होता है और फ्लावर बनाता है। इसके चार पार्ट होते हैं, calyx, corolla, androecium and gynoecium. जो सबसे बाहर का वोल्ड या चक्र होता है फ्लावर में, इस तरह से अगर हम देखते हैं, सबसे बाहर कैलिक्स मिलेगा, उसके अंदर कोरोला और इसके अंदर एंड्रोइशियम और सबसे इसमें गायनोइशियम हमें ये पाई जाएगी। तो इस तरह से ये मिलता है। तो सबसे बाहर कैलिक्स, कैलिक्स किससे मिलकर के बना होता है? सेपल से। कोरोला मिलकर के बना होता है पेटल से। तो ये जो सेपल और पेटल्स होते हैं ये दोनों रिप्रोडक्शन में सहायक नहीं होते, सिर्फ ये एसेसरी वोल्ड होते हैं, ये सहायक चक्र कहलाते हैं। इनका काम सिर्फ होता है एक तो फ्लावर को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना और दूसरा जो इंसेक्ट होते हैं उनको पॉलिनेशन के लिए अट्रैक्ट करना। फिर जो ये एंड्रोइशियम होते हैं ये स्टामाइन से मिलकर के बने होते हैं और गायनोइशियम कार्पल से। तो ये दोनों रिप्रोडक्टिव वोल्ड होते हैं जो कि रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। तो अब यहाँ पर देखते हैं एंड्रोइशियम क्या होता है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जिसे हिंदी में पुंगमंग भी कहते हैं। गायनोइशियम इसको जायांग कहते हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ये कहलाती है। फिर नेक्स्ट यहाँ देखते हैं फ्रूट पॉलिनेशन हुआ। पॉलिनेशन में क्या होगा, जो, जो पुंकेसर परागण होते हैं, परागकण, वो पॉलिनेटेड होकर के जो गायनोइशियम होती है यहाँ तक चले जाएँगे और एग होगा वहाँ पर, उस तक चले गए, वहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो गया। फर्टिलाइजेशन के बाद ओव्यूल से सीड बन जाएगा और ओवरी से फ्रूट बनता है। जो <clears throat> ओवरी होती है, ओवरी के अंदर ओव्यूल उपस्थित रहता है और उसमें एक एग सेल होती है, उनके बीच फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होगी और ओव्यूल तो सीड का फॉर्मेशन करेगा जिसके अंदर एम्ब्रियो रहता है और ओवरी फ्रूट बनाती है और seed, seed covered with fruit wall, और जो सीड होते हैं यहाँ पे वो फ्रूट वॉल से कवर्ड रहते हैं। तो इस तरह से हमने यह आज देखा कि जो basic body structure of angiosperm plant किस तरह से होती है, रूट सिस्टम, टैप और शूट सिस्टम। रूट सिस्टम में तो टैप रूट और फाइब्रस रूट आ जाती है, उनके फंक्शन देखे हमने। और जो शूट सिस्टम है उसमें हमने स्टेम, लीफ और अपेंडेजेस, फ्रूट, सीड, फ्लावर, इन सब के बारे में हमने देखा। Thank you.